ये अपना ट्वेल्थ पार्ट है अपनी CSAT Daily Practice का। अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर नहीं हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में दिए गए टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करिए। जितने भी मेरे यूपीएससी रिलेटेड पॉलिटी आईआर और CSAT के वीडियोस, स्ट्रैटेजी वीडियोस और पीडीएफ्स आते हैं वो सब आपको उस टेलीग्राम चैनल पर मिलते रहेंगे। साथ में टेलीग्राम पे मैं हर हफ्ते लाइव स्ट्रीम करने की कोशिश करता हूँ, जहाँ पे वन टू वन मेंटरशिप के अंडर आप सबसे मैं बातचीत करता हूँ और आपके डाउट्स भी सॉल्व करता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करेंगे। आज का अपना पहला क्वेश्चन है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से। वो ये बोलता है कि एक क्लास में तीस बच्चे हैं और हमारे को इन तीस बच्चों को अलग अलग प्राइजेस देने हैं। कैसे प्राइजेस? Maths में फर्स्ट और सेकंड प्राइज, फिजिक्स में फर्स्ट और सेकंड प्राइज, केमिस्ट्री में फर्स्ट प्राइज और इंग्लिश में फर्स्ट प्राइज। ये सारे प्राइजेस हमारे को इन बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। ठीक है ना, हमारे को ये पता है कि तीस बच्चे हैं और अगर आपको लास्ट क्लास याद होगी, मैंने आपको ये बताया था कि जब भी हमारे को कुछ डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, जब भी हमारे को कोई पर्टिकुलर चॉकलेट, कोई टॉफ़ी, कोई पेंसिल, कोई प्राइज, कोई इनाम हमारे को किसी में डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, तो हम हमेशा जो आइटम डिस्ट्रीब्यूट करनी है उसके नज़रिए से क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे हमारे को ये तीस बच्चे दिए हुए हैं, थर्टी किड्स। ठीक है, अभी यहाँ पे प्राइस बना लेते हैं। सबसे पहले ये हो गया first prize in physics. One P का मतलब है first prize in physics, second prize in physics, first prize in maths, second prize in maths, first prize chemistry, first prize English. ये सारे के सारे प्राइजेस हैं जो हमारे को इन तीस बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। नाउ मैंने आपको बताया कि जब भी हमारे को कुछ डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, किसी को कुछ बांटना होता है, किसी को कुछ देना होता है, तो हम हमेशा उस आइटम के नज़रिए से देखते हैं जो हमारे को डिस्ट्रीब्यूट करनी है। तो इस क्वेश्चन को हम स्टूडेंट्स के नज़रिए से नहीं बल्कि प्राइजेस के नज़रिए से देखेंगे। अब आप बताइए कि अगर क्लास में थर्टी बच्चे हैं और हमारे को फर्स्ट प्राइज इन फिजिक्स देना है तो वो हम कितने तरीके से दे सकते हैं? वो हम तीस तरीके से दे सकते हैं कि किसी को भी यहाँ पे तीस के तीस बच्चों में से किसी को भी वो फर्स्ट प्राइज इन फिजिक्स मिल सकता है। एंड जो सेकंड प्राइज इन फिजिक्स मिलेगा वो मिलेगा सिर्फ उनतीस में से किसी एक बच्चे को, क्योंकि फर्स्ट प्राइज एक को मिल गया। अब जब एक को फर्स्ट प्राइज मिल गया तो उसे दोबारा सेकंड प्राइज तो नहीं मिलेगा। मतलब कि तीस बच्चों में से किसी एक को हमने फर्स्ट प्राइज दे दिया, बचे हुए उनतीस में से हमने सेकंड प्राइज दे दिया। एंड अगर हमारे को Maths का फर्स्ट प्राइज बांटना है तो ये हम थर्टी तरीके से दे सकते हैं।
ये सब्जेक्ट अलग हो गया। अभी ऐसा क्वेश्चन में कहीं नहीं दिया हुआ कि जो फिजिक्स के टॉपर्स हैं वो मैथ्स के टॉपर्स नहीं हो सकते। आप खुद सोचिए कि अगर आपने ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम दिया तो पॉसिबिलिटी है कि आपके फिजिक्स और मैथ्स दोनों में ही अपने स्कूल में हाईएस्ट मार्क्स आए हो और आपको दोनों के लिए फर्स्ट प्राइज मिल जाए। तो क्वेश्चन में ऐसी कोई कंडीशन नहीं दी गई है कि जो फिजिक्स में मजबूत है वो मैथ्स में कमजोर ही होगा। इसलिए 30 के 30 बच्चों को हम ये मैथ्स का फर्स्ट प्राइज दे सकते हैं। अभी एक व्यक्ति को मैथ्स का फर्स्ट प्राइज मिल गया तो हमारे पास 29 बच्चे बचते हैं। उन 29 में से हम किसी को भी मैथ्स का सेकंड प्राइज दे सकते हैं। अब केमिस्ट्री का फर्स्ट प्राइज देना है तो वो कितने बच्चों को दिया जा सकता है? 30 बच्चों को दिया जा सकता है, क्योंकि कहीं नहीं दिया हुआ कि जो फिजिक्स और मैथ्स का टॉपर है वो केमिस्ट्री का नहीं होगा। तो 30 के 30 में से किसी को भी ये प्राइज मिल सकता है। एंड इंग्लिश का जो फर्स्ट प्राइज है वो भी 30 बच्चों को दिया जा सकता है। तो ये इक्वेशन सॉल्व करने पे हमारे को मिलता है 30 की पावर 4 इंटू 29 की पावर 2, मतलब कि आंसर हो गया बी। ये था क्वेश्चन जो मैंने फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से सॉल्व करा था। आप समझिए, अभी इस वीडियो को आप फॉरवर्ड करके अगले क्वेश्चन पे मत जाइएगा, मेरे को यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट बातें आपको बतानी है। ये था फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, मतलब जब भी हम ऐसे करते हैं ना 30 तरीके 29 तरीके, इसे हम फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग बोलते हैं। अब यहाँ पे अगर हमारे को परम्यूटेशन लगाना हो तो वो कैसे लगेगा? परम्यूटेशन कैसे लगेगा कि अगर हमारे को फर्स्ट प्राइज इन फिजिक्स देना है तो 30 में से किसी भी एक बच्चे को दिया जा सकता है, मतलब कि थर्टी पी वन एंड बचे हुए 29 में से हमारे को किसी को भी एक प्राइज देना है, सेकंड वाला प्राइज, ये वाला जो सेकंड प्राइज है ये 29 में से किसी भी एक को दे सकते हैं। एंड 30 में से किसी भी एक बच्चे को हमारे को मैथ्स का फर्स्ट प्राइज देना है, बचे हुए 29 में से हमारे को किसी को भी मैथ्स का सेकंड प्राइज देना है, दिस इज 29 पी वन। अब 30 में से किसी भी एक को केमिस्ट्री का अवार्ड देना है, थर्टी पी वन, और किसी भी एक को इंग्लिश का अवार्ड देना है, थर्टी पी वन। हम इसे ओपन करेंगे तो हमारे पास आएगा thirty factorial upon twenty nine factorial into thirty twenty nine factorial upon twenty eight factorial into thirty factorial upon twenty nine factorial into twenty nine factorial upon twenty eight factorial into thirty factorial upon twenty nine factorial into thirty factorial upon twenty nine factorial. अभी हम इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर डिट्टो सेम आएगा, thirty to the power four into twenty nine to the power two, ditto same answer आएगा आपका इस इक्वेशन को सॉल्व करने पे। मतलब कि यहाँ पे चाहे फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग लगा दीजिए या फिर परम्यूटेशन लगा दीजिए, आंसर सेम आएगा। क्वेश्चन उठता आपके मन में कि सर यहाँ पे कॉम्बिनेशन क्यों नहीं लगा सकते? यहाँ पर कॉम्बिनेशन इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि इस क्लास वाले एग्जाम में यहाँ पे ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, कौन फर्स्ट आया कौन सेकंड आया वो ऑर्डर इंपॉर्टेंट है। परम्यूटेशन वहां पे लगता है जहां पे ऑर्डर इज इंपॉर्टेंट। तो आप समझिए, आप ये नहीं बोल सकते कि फर्स्ट सेकंड कौन आया फर्क नहीं पड़ता, अवार्ड तो किसी को भी दे दो, नहीं, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन में रैंक बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैथ्स में कौन फर्स्ट आया, केमिस्ट्री में कौन फर्स्ट आया, इंग्लिश में कौन फर्स्ट आया। आप उस रैंक को, ऑर्डर को इग्नोर नहीं कर सकते। इस वजह से यहाँ पे कॉम्बिनेशन नहीं लगेगा, यहाँ पर परम्यूटेशन लगेगा। तो भले ही परम्यूटेशन से करिए या फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से करिए, आंसर आपका यही आएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक एग्जामिनेशन हॉल है जिसमें चार रोज हैं और हर रो में छह चेयर्स हैं। इस तरीके से हमारे को चार रोज दी हुई हैं और हर रो में छह चेयर्स हैं, लाइक दिस। तो टोटल चेयर्स हमारे पास कितनी हो गई? 24। अब वो कह रहा है हमारे को दो क्लास के बच्चों को एक ही हॉल में बिठा के एग्जाम दिलवाना है और हर क्लास में बारह बच्चे हैं। मतलब मुझे दिखता है कि हर क्लास में अगर बारह बच्चे हैं तो टोटल स्टूडेंट्स भी हमारे पास होगा ट्वेंटी फोर। मतलब कि ये चौबीस जो है, ये ऐसे मार्क कर लेता हूँ, row number one, row number two, row number three और रो नंबर फोर। तो अब क्या हो रहा है कि चौबीस बच्चे हैं, हमारे को इन्हें चौबीस सीटों के ऊपर बिठाना है, लेकिन कुछ कंडीशंस हमारे को दी हुई हैं। क्या हमारे को इन बच्चों को इस तरीके से बिठाना है कि एक रो में सेम क्लास के बच्चे होने चाहिए, फिर उसके बाद जो सेकंड वाली रो है उसमें दूसरी क्लास के बच्चे होने चाहिए, फिर तीसरी रो में पहली क्लास के बच्चे होने चाहिए और फिर चौथी क्लास में दूसरी क्लास के बच्चे होने चाहिए। मतलब कि एक रो में सेम क्लास और फिर एक रो छोड़ के अगली रो में सेम क्लास। हमारे को इस तरीके से बारह बारह बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट करना है। बारह बच्चे हैं एक एक क्लास में, हमारे को बारह बारह बच्चों को इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है, छः छः फिर छः फिर छः। कि मतलब फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्लास वन के बच्चे आ गए, यहाँ पे क्लास वन के बच्चे आ गए, तो इधर क्लास टू के आएंगे, इधर क्लास टू के आएंगे, या फिर इधर क्लास टू के आ गए, इधर क्लास वन के आ गए, इधर क्लास टू के आ गए और इधर क्लास वन के आ गए। इस तरीके से हम ऑर्डर अरेंज करेंगे।
नाउ समझिए, अगर हम बच्चों को एग्जाम हॉल में बिठा रहे हैं तो हमें क्लियरली समझ आता है कि रोल नंबर वाइज बिठाएंगे। ऑब्वियसली आपने एग्जाम में, अ, स्कूल में एग्जाम दिया तो आपको पता है कि हम बच्चों को रोल नंबर वाइज बिठाते हैं। तो क्लियरली अगर रोल नंबर वाइज बिठाया जा रहा है तो ऑर्डर इज इम्पॉर्टेंट, ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है कि ए नाम से, ए अल्फाबेट से शुरू होने वाले बच्चे पहले बैठेंगे, एफ से बाद में, एम से बाद में, जेड वाले बाद में। तो रोल नंबर के हिसाब से बिठाना, ऑर्डर इज इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे परम्यूटेशन लगेगा, कॉम्बिनेशन नहीं लगेगा, क्योंकि कॉम्बिनेशन में ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं होता। तो किसी भी बच्चे को कहीं भी बिठा दो, नहीं, एग्जाम हॉल में तो बच्चे एक फिक्स्ड ऑर्डर में ही बैठते हैं, एक रोल नंबर के हिसाब से ही बैठते हैं, इसलिए वो परम्यूटेशन का क्वेश्चन बनेगा, कॉम्बिनेशन का नहीं बनेगा। अगर आपको ये क्लैरिटी आ गई कि ये कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है या परम्यूटेशन का, तो आपने 50% क्वेश्चन तो वहीं पे सॉल्व कर लिया। तो जब भी आप इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे एग्जाम में, सबसे पहला सवाल जो आप अपने आप से पूछेंगे वो ये पूछेंगे कि ये क्वेश्चन में ऑर्डर इंपॉर्टेंट है या नहीं है। है परम्यूटेशन, नहीं है कॉम्बिनेशन, राइट। नाउ आप ये समझिए कि अब मैं पहले कंसिडर कर रहा हूं क्लास 1 के बच्चे और फिर उसके बाद आऊंगा क्लास 2 पे, राइट। एक एक करके चलते हैं। क्लास 1 के 12 बच्चे हैं, मैं अगर उन्हें रो 1 में बिठा दूं तो यहां पे इक्वेशन बनेगी ट्वेल्व पी सिक्स कि 12 में से एक स्पेसिफिक ऑर्डर में 6 बच्चे सिलेक्ट करो और उन्हें इधर बिठा दो, एंड जो 6 बच्चे बच गए उन्हें रो 3 में किसी भी सीट पे, अ, बिठा दो स्पेसिफिक ऑर्डर में। ये जो क्लास 1 के 12 बच्चे हैं, हमने इन्हें कैसे डिस्ट्रीब्यूट करा? 12 में से 6 सिलेक्ट करो, पहली रो में बिठाओ, और जो 6 बच गए अब, क्योंकि 12 में से 6 को इधर बिठा दिया तो अब 6 बच गए, उन 6 के 6 को इस वाली रो में, थर्ड वाली रो में बिठा दो। एंड जो क्लास 2 के बच्चे हैं उनमें से 12 को 6 को निकाल के सेकंड रो में बिठा दो, और जो 6 बच गए उनको फोर्थ रो में बिठा दो, और इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दो 2 से। तो सवाल उठता है कि सर यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई क्यों करा? 2 से मल्टीप्लाई इसलिए करा कि आप देखिए, एक केस हमने क्या देखा कि क्लास 1 के बच्चों को रो 1 में बिठाया और बचे हुए 6 बच्चों को रो 3 में, और क्लास 2 के जो 12 बच्चे थे उसमें से 6 को बिठाया रो 2 में और बचे हुए 6 को बिठाया रो 4 में। लेकिन क्वेश्चन में ऐसा कहीं नहीं दिया हुआ कि रो 1 में सिर्फ क्लास 1 के बच्चे आएंगे या रो 3 में सिर्फ क्लास 1 के बच्चे आएंगे। पॉसिबिलिटी ये भी है कि हम क्लास 2 के 6 बच्चों को यहाँ पे और क्लास 2 के 6 बच्चों को यहाँ पे बिठा दें और फिर क्लास 1 के 6 बच्चों को इधर और 6 बच्चों को इधर बिठाएं। क्योंकि यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज बनती हैं, इसलिए हमने एक पॉसिबिलिटी के केसेस बनाए और उसे टू से मल्टीप्लाई कर दिया। इस वजह से यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया गया है क्योंकि दो केसेस बनते हैं। ये वाले जो केस की मैंने इक्वेशन लिखी है ये सिर्फ वो केस लिखा है जहां पे क्लास वन के बच्चे रो वन और रो थ्री में बैठ रहे थे और क्लास टू के बच्चे रो टू और रो फोर में बैठ रहे थे। लेकिन ऐसी कोई कंपल्शन नहीं है, क्लास टू के बच्चे भी रो वन में और क्लास वन के बच्चे रो टू में आ सकते हैं। इसलिए सेकेंड पॉसिबिलिटी को कंसिडर करते हुए मैंने टू से मल्टीप्लाई करा। इसे अगर सॉल्व करते हैं तो ट्वेल्व पी सिक्स हो गया, twelve factorial upon six factorial into six factorial upon zero factorial. Zero factorial की वैल्यू वन होती है, हमें पता है। सिक्स से सिक्स गया, सिक्स से सिक्स गया, हमारे पास क्या बचा, टू इंटू ट्वेल्व फैक्टोरियल का स्क्वायर। तो आंसर हो गया यहाँ पे ए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक क्वेश्चन है, एक पेपर है जहां पे आठ क्वेश्चंस हैं और थर्टी मार्क्स हमारे को उन आठ क्वेश्चंस को देने हैं, सच दैट हर क्वेश्चन को कम से कम दो नंबर मिलने चाहिए। वो कह रहा है ऐसा कितने तरीके से हम कर सकते हैं। तो हमारे को ये देखना है कि अगर आठ क्वेश्चंस दिए हुए हैं तो हमारे को उन सब में मिला के थर्टी मार्क्स अलॉट करने हैं। हर क्वेश्चन को कम से कम दो नंबर मिलने चाहिए। तो मैं काम करता हूं, इस इक्वेशन को थोड़ा सा ब्रेक कर देता हूं। X one plus two plus x two plus two plus x three plus two plus x four plus two plus x five plus two plus x six plus two plus x seven plus two plus x eight plus two equal to thirty. Sir ये क्या करा है? बेसिकली क्या करा, हमें ये तो पता है कि यहाँ पे हर क्वेश्चन को दो नंबर मिलेंगे, दो नंबर मैंने बाहर निकाल लिए, ये जो आप देख रहे हैं दो नंबर मैंने बाहर निकाल लिए और उसके साथ में एडिशनल मार्क्स लिख दिए कि दो नंबर तो मिनिमम सभी को मिल ही रहे हैं, दो के ऊपर और कितने मिल सकते हैं वो मैंने x1, x2, x3 के फॉर्म में दिखा दिया। तो हमारी इक्वेशन क्या बनी यहाँ पे, ये इक्वेशन आ गई कि अगर इस सारे टू को मैं ऐड कर दूं, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, तो सिक्सटीन आता है, इज इक्वल टू थर्टी। ये सिक्सटीन को इधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, हमारे पास आ गया कि जो एडिशनल मार्क्स देने हैं, ये जो two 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 है, इसके अलावा जो हर क्वेश्चन में एडिशनल मार्क्स देने हैं वो कितने होंगे टोटल मिला के? 14। तो नेट क्वेश्चन क्या बनता है कि देखिए टोटल 30 मार्क्स देने थे सबको मिला के, दो दो तो मिनिमम सबको मिलेंगे ही, मतलब इन सबको मिला के टोटल 16 मार्क्स तो आ ही रहे हैं। अब हमारे को इन 8 क्वेश्चंस में 14 मार्क्स और डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। लेकिन यहाँ पे एक क्लॉज है, क्या कि इधर x1, x2, x3, x4 किसी की भी वैल्यू जो है वो जीरो हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि मिनिमम 2 नंबर मिलने थे, वो जो 2 नंबर मिलने थे वो हमने बाहर निकाल लिया इधर। अब हो सकता है एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन लेते हैं कि x3 में क्वेश्चन नंबर 3 में सिर्फ 2 नंबर ही मिले, तो 2 नंबर बाहर निकाल लिए और x3 की वैल्यू 0 हो गई उस केस में, क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ी ना दिया कि 2 से ज्यादा मिलेंगे मिलेंगे, उसने कहा मिनिमम 2 मिलेंगे, उसके ऊपर मिले चाहे ना मिले कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हो सकता है x3 की वैल्यू 0, हो सकता है x7 की वैल्यू 0 हो कि सातवें प्रश्न में सिर्फ 2 नंबर मिले, एडिशनल मार्क्स कोई मिले ही नहीं। तो कहने का मतलब है ये जो 14 मार्क्स हैं ये हमारे को इन 8 क्वेश्चंस में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। 14 marks are to be distributed, ये हमारे को इधर डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब आपको याद होगा कल वाले लेक्चर में, लेक्चर नंबर 11 में मैंने आपको बताया था कि अगर हमारे को कोई भी आइडेंटिकल चीज डिस्ट्रीब्यूट करनी होती है, आइडेंटिकल मतलब एक सी, अब मार्क्स तो सेम ही है, चाहे क्वेश्चन 3 को मार्क्स मिले चाहे क्वेश्चन 6 को मार्क्स मिले, मार्क्स तो मार्क्स हैं, आइडेंटिकल हैं, सेम चीज है। तो अगर वहां पे जीरो की पॉसिबिलिटी होती है कि कोई आइटम जीरो हो सकती है तो उधर फॉर्मूला बनता है n plus r minus one C r minus one. अगर जीरो की पॉसिबिलिटी नहीं होती तो उधर फॉर्मूला बनता है n minus one C r minus one. ये शॉर्टकट मैंने आपको लेक्चर नंबर 11 में भी बताया था। अगर आपने पीछे के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने दिया हुआ है, आप उसे क्लिक करके सारे के सारे प्रीवियस लेक्चर्स देख सकते हैं। बहुत अलग अलग चैप्टर्स के डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस मैंने कवर करवाए हुए हैं, तो आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस उधर से हो जाएगी। कमिंग बैक टू दिस, अगर आइडेंटिकल चीजें हमारे को डिस्ट्रीब्यूट करनी है तो हमने देखा कि यहाँ पे जो एडिशनल मार्क्स हैं इनकी वैल्यू जीरो हो सकती है, क्योंकि 2 नंबर जो मिलने हैं मिनिमम वो हमने बाहर निकाल के इधर सब्ट्रैक्ट कर दिए 30 में से, राइट। तो अब x1, x2, x3 and so on इनकी वैल्यू में जीरो इज अ पॉसिबिलिटी, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा कि हमारे को 14 मार्क्स जो हैं 8 क्वेश्चंस में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। n की वैल्यू क्या हो गई 14, क्योंकि 14 नंबर डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। r की वैल्यू कितने में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं वो 8 है कि 8 क्वेश्चंस में डिस्ट्रीब्यूट करने हैं। एंड 0 इज अ पॉसिबिलिटी कि यहाँ पे x3, x4, x5 किसी की भी वैल्यू 0 भी हो सकती है। तो हमारे पास क्या बना 14 plus eight minus one C eight minus one that is twenty two minus one C eight minus one that is twenty one C seven. आपका आंसर हो गया ट्वेंटी वन सी सेवन तरीके से हम ये मार्क्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं।
रुकेंगे यहाँ पे, अगर सेशन पसंद आया तो लाइक ज़रूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।